हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Deepedu Zone में और मैं हूं दीपक कुमार। और जैसा कि आपको पता है कि उत्तराखंड में प्राथमिक शिक्षक की जो भर्ती है वो एक एक करके निकल रही थी, लेकिन उस वहीं पर ही एक तगड़ा झटका यहाँ पर बेरोजगारों को लगा है जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती में भाग लेना चाहते थे और प्राथमिक शिक्षक बनना चाहते थे, उनकी उम्मीदों को एक तगड़ा झटका यहाँ पर मिला है। और ये जो खबर है हिंदुस्तान में छपी हुई है और देखते हैं कि क्या है। देखिए, दून में बेसिक शिक्षकों की भर्ती नहीं होगी, एक्सक्लूसिव है तो पढ़ते हैं कि क्या लिखा है। देहरादून में बेसिक शिक्षक बनने के ख्वाब संजोए बेरोजगारों को झटका लगेगा। देहरादून में सरकार के सरकारी स्कूलों में बेसिक शिक्षक के पद ही नहीं है, मतलब देहरादून में बेसिक शिक्षकों के पद ही नहीं है, उल्टे सौ से ज़्यादा शिक्षक सरप्लस है, मतलब सौ से सौ ऐसे शिक्षक हैं जो अतिरिक्त काम कर रहे हैं। देहरादून के डीईओ बेसिक राजेंद्र सिंह रावत ने इस बात बाबत शिक्षा निदेशालय को रिपोर्ट भेज दी है। भर्ती शुरू करने से हाथ खड़े करते हुए शिक्षा निदेशक से दिशा निर्देश मांगे हैं। संपर्क करने पर डीईओ बेसिक ने इसकी पुष्टि की है। उन्होंने बताया है कि वर्तमान में दून में नई भर्ती कराना संभव नहीं है। इस बाबत शिक्षा निदेशालय को रिपोर्ट दे दी गई है। सूत्रों के अनुसार यही स्थिति हरिद्वार में भी बताई जा रही है, वहाँ भी 20 से ज़्यादा पद सरप्लस बताए गए हैं। तो 20 से ज़्यादा पद सरप्लस बताए गए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं 20 से ज़्यादा पद सरप्लस बताए गए हैं। तो महा मालूम हो सरकार ने 9 नवंबर को सरकारी स्कूलों में बेसिक शिक्षकों के रिक्त पदों की भर्ती शुरू करने के आदेश दिए थे। सभी जिलों के डीईओ बेसिक को रिक्त पदों को चिन्हित करने की नियुक्ति करनी है। अब तक छः जिलों में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। आज उत्तरकाशी में भी 212 पदों के लिए विज्ञप्ति जारी कर दी गई है। तो यहाँ पर जिसका इंतज़ार था कि हरिद्वार में भी हम सोच रहे थे कि भर्ती आएगी, नहीं निकल रही है, कब निकलेगी, लेकिन यहाँ तो कुछ उलट ही देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर बताया जा रहा है हरिद्वार में बीस से ज़्यादा सरप्लस हैं, जबकि देहरादून में सौ से ज़्यादा पद जो सरप्लस चल रहे हैं, अतिरिक्त जो शिक्षक हैं वो काम कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में अब जो झटका है एक तरीके से बेरोजगारों को, को लगेगा, जो कि इंतज़ार कर रहे थे कि कब भर्ती निकलेगी और ज़िले की भर्ती, उनकी देहरादून की भर्ती कब आएगी और हरिद्वार की कब आएगी। तो इस तरीके से देखते हैं आगे क्या खबर मिलती है। आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, thank you very much.